दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा भीअबडी पर भीअबडी इंडस्टी में इतने ज़्यादा पापलर क्यों हो रहा है और इससे क्या फायदा है भीअबडी क्यों लगाते हैं और ये भीअबडी होता क्या है आज के इस वीडियो में हम आप लोग को कुछ हैसे बताने वाले हैं जिससे आप लोग को भी भीअबडी के बारे में पता हो जाएगा और आपको ये भी पता हो जाएगा कि भीअबडी क्यों लगाया जाता है और इसके क्या बेनफिट होते हैं सबसे पहला सवाल BPD क्या है इसका जो full form होता है variable frequency drive होता है इसे AC motor की चाल बदलने की प्रयोग में लिया जाता है इसके frequency को कम ज़्यादा करके इसे चलाया जा सकता है दोस्तो इतना समझ में आया चलो अच्छी बात है अब बात करते हैं BPD हमारा काम कैसे करता है तो ये हमारा करता क्या है BPD सबसे पहले AC supply को DC में बदलता है और फिर उस DC supply को AC में बदलकर हमें output दे देता है फिर BPD के माध्यम से motor के RPM को कम ज़्यादा कर सकते हैं अब हमारा अगला सवाल ये उड़ता है कि BPD लगाने के हमारे फायदे क्या है तो इसका पहला फायदा ये है कि हम इसको अपने तरीके से हम इसे control कर सकते हैं कम ज़्यादा उसके बाद दूसरा फायदा हमारा ये है कि हम इसको बिल्कुल smoothly तरीके से हम इसे चला सकते हैं तीसरा फायदा इससे ये है कि इससे हम power का भी saving कर सकते हैं जैसे कि अगर हमारा 7-8 hp का motor है अगर और इसे हमें 5 hp का ही load पे चलाना है तो हम इसे उतना पे ही run करा सकते हैं अब बात आता है इसे चलाया कैसे जाता है तो simple size में आप देख रहा है कुछ इसमें हमारा जो इसी में हमें दिया हुआ है button बहुत सारा है जिसमें आप एक potential meter देख रहा है ये हमारा port इसे port भी कुछ लोग बोलते हैं पहले बात तो ये समझ लिजे इस drive को बहुत लोग भी update के नाम से जानते हैं बहुत लोग drive भी सिर्फ बोल देते हैं बहुत लोग इसी drive बोलते हैं बहुत लोग इसे inverter बोल देते हैं और बहुत सारे लोग भी इसे converter भी बोलते हैं तो इस तरह का अगर आपको कोई drive दिखा करके आपको बता रहा है इस तरह के नाम रख रहा है तो आप समझ जाईए कि इसी के बारे में बात हो रही है तो यह जो potential meter है इस potential meter से हम इसे क्या करते हैं कम और ज्यादा motor की speed को कर देते हैं उसके बाद यहाँ पर आप देख रहा है डिस्पले के जश्ट नीचे यहाँ पर एक green color का हमारा button है तो इससे हम क्या करेंगे इससे हम अपने drive को run करा सकते हैं इसी के जश्ट नीचे हमारा एक reset का button है इस reset button से हम कोई भी fault को reset कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यह जो बागी का button बचा हुआ है इससे हम programming को set कर सकते हैं तो अब बात आती है इसे कितने तरीके से चलाया जाता है यह पहला number पर आता है local switch से और दूसरा remote switch तीसरा communication के जरिए local में क्या करते हैं हम इसी display पे जो दिख रहा है इसी के जरिए हम यहीं से operate कर लेते हैं दूसरा उसके बाद से हम remote में क्या करते हैं जो हमारा control होता है जैसे यह देख रहा है control इस control के जरिए हम इसे operate कराते हैं तो यहां से लेके हमें drive तक wire बिचाना पड़ता है इसके लिए और तीसरा communication जो होता है इसमें क्या होता है हम laptop हो गया या फिर HMI हो गया इसके थुरू हम वहां से एक cable के ही द्वारा बस जो हमारा cable होता है जैसे data cable उसके जरीए बस इसे हम control कर सकते हैं फाइनली बात आता है इसका connection कैसे करते हैं तो इसका connection करने के लिए आपको simple इसमें दो तरेके या तो इसमें 220 volt supply होगा input देना होगा या फिर 440 volt supply input देना होगा इसे आप जाकर इसे क्लिक किजिए और इसे जाकर करके आपको वहां पर देख लीजिए पूरा पांच मिन्ट के वीडियो में आपको पूरे complete wiring पता लग जाएगा